Hello students, First Round जो आपका MCC AIQ का हुआ है उसका रिजल्ट यानी प्रोविजनल रिजल्ट आ चुका है। फाइनल रिजल्ट जो है उनतीस को आएगा। कई बार थोड़े बहुत चेंजेस होते हैं प्रोविजनल और फाइनल में, बट 90% चांसेस जो आपको प्रोविजनल रिजल्ट में शो हो रहा है वही आपको फाइनली मिलता है। तो क्या रहा है टोटल कट ऑफ वो अपन डिसाइड कर लेते हैं, यहां पर डिस्कस कर लेते हैं। लेकिन पहली चीज, इस चैनल पे बहुत सारा कंटेंट है, अच्छा कंटेंट है, सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, वरना बहुत सी चीजें मिस हो जाएंगी भाई। क्या क्या होने वाला है, सबसे पहले इस तरह की वेबसाइट आप ओपन करेंगे <clears throat> जो एमसीसी की वेबसाइट है, इसे ओपन करते ही आपके सामने इस तरह सबसे ऊपर लिखा रहेगा, यहां पर सबसे ऊपर लिखा रहेगा provisional allotment result of MCC UG round one. Tick करेंगे, <clears throat> जैसे ही टिक करेंगे फाइल डाउनलोड होगी और वो इस तरह की होगी। स्टार्टिंग में यहां पे कुछ एब्रीविएशंस लिखे हुए हैं, फिर आप नेक्स्ट पेज पे आएंगे और ऐसा बहुत लंबी फाइल 700 प्लस पेजेस की, हर एक रैंक के सामने उसका क्या अलॉटेड कॉलेज है लिखा हुआ है। कट ऑफ्स की बात कर लेता हूं, कट ऑफ्स जो है जैसा अपन सोच रहे थे वैसा ही कुछ गई है। क्या है कट ऑफ, किस तरह से है, एक बार उसको देख लेते हैं भाई। तो आप अपना रैंक चेक कर सकते हैं इस पूरी लिस्ट में कहां क्या आ रहा है, उसके सामने कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है, क्या वो AIQ से हुआ है, क्या वो डीयू कोटे से हुआ है, आईपीयू से हुआ है, सब लिखा रहेगा आपके सामने, या वो डीम्ड यूनिवर्सिटी से हुआ है, जिससे भी हुआ है लिखा रहेगा, ठीक है। इसके बाद हमको क्या करना है, ये कट ऑफ जो मैं देख पाया हूं अब तक इस पूरी लिस्ट में वो ये है भाई कि एम्स दिल्ली, एम्स दिल्ली 53 रैंक पे जनरल को लास्ट अलॉट हुआ है। मैं ओबीसी, एससी, एसटी और किसी की यहां पर बात नहीं कर रहा हूं, यहां केवल जनरल की मैं 53 रैंक बोल रहा हूं। लास्ट अलॉटेड जो है 53 रैंक पे है एक ओपन कैटेगरी में जनरल में। <clears throat> जब हम ऑल इंडिया कोटा की बात कर रहे हैं, हम एसिक कॉलेजेस की बात नहीं कर रहे हैं, यहां पे ESIC की नहीं कर रहे हैं, डीयू कोटे की बात नहीं कर रहे हैं, हम आईपी कोटे की भी बात नहीं कर रहे हैं, आईपीयू किसी की भी बात नहीं कर रहे, केवल जो ऑल इंडिया कोटा है, गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, उनमें अगर हम देखें बिना एसिक के तो क्या है, जनरल को जो लास्ट सीट अलॉट हुई है भाई, लास्ट सीट जनरल की अलॉट हुई है 14,367 रैंक। स्टेट मेरिट्स भी आ गई हैं, आप देख सकते हैं कि हमको कहां क्या मिलना होगा, उस अकॉर्डिंग हम किसके साथ जाएं। जोरम कॉलेज जो फलकॉन का है लास्ट वो मिला है जनरल कैटेगरी पे। ओबीसी में 15,452, 15,452 रैंक पे लास्ट कॉलेज मिला है, तो अच्छा खासा डिफरेंस इस बार सामने आया है, जो 27% का जो फायदा है ओबीसी को मिलता नजर आ रहा है, 1000 से ज्यादा रैंक का डिफरेंस आ गया है। और जीएमसी विरुद्धनगर जो है लास्ट स्टूडेंट को अलॉट होता दिख रहा है। इसी तरह से एससी कैटेगरी की बात करें तो 80,000 रैंक तक आपको First Round में गवर्नमेंट कॉलेज मिला है, जीएमसी विरुद्धनगर ही मिला है। एसटी में देखें तो एक लाख तीन हजार, one lakh three thousand and five hundred seventy five इस रैंक तक कॉलेज अलॉट हुआ है। रामनाथपुरम लास्ट कॉलेज है एसटी कैटेगरी का। तो आप जब इसको देखेंगे बहुत सारी चीजें मिलेंगी, अदर कैटेगरीज वाले भी अपने सबको चेक कर सकते हैं। आपको सीधा अपने रैंक पे जाना है, कौन सा रैंक है, उस रैंक के सामने क्या अलॉट हुआ है वो है।
अगर आपकी चॉइस फिलिंग थी और आपके मार्क्स उतने हैं तो आपको कोई कॉलेज अलॉट हुआ होगा। अगर चॉइस फिलिंग में कॉलेज डाला लेकिन मार्क्स उतने नहीं है, कम रह गए, तो अभी आपको अलॉट नहीं हुआ, हो सकता है Second Round में हो जाए। जिनको First Round में कोई कॉलेज अलॉट हो रहा है वो उसके ऊपर का कोई कॉलेज ले सकते हैं जो उनकी उस प्रेफरेंस लिस्ट में रहा होगा, कोई ऊपर का कॉलेज तो उनको मिल सकता है अगर वो अपग्रेडेशन का ऑप्शन लेंगे। तो आपको अगर कॉलेज पसंद आ रहा है आप प्रोविजनल में चेक कर सकते हैं, फाइनल रिजल्ट आने वाला है दो दिन बाद, तब तक अपना मानस बना लीजिए, दिमाग लगा लीजिए कि आपको क्या करना है, डॉक्यूमेंट्स रेडी रखिए और उसके बाद में आपको कॉलेज जाकर के अलॉटमेंट करवाना है अगर चाहते हो तो। नहीं चाहते तो छोड़ दो उसे, मत जाइए कॉलेज अलॉट करवाने के लिए। और अगर अपग्रेडेशन चाहते हो तो भी कॉलेज में जाइए, जाकर के डॉक्यूमेंट और फीस सबमिट करिए और अपग्रेडेशन का ऑप्शन बता के आइए। ये सब आपको नेक्स्ट करना है। यहां पर अच्छे से पूरी लिस्ट को चेक करना है और जो भी रहे आपको उस तरह से डिसाइड करना है। व्हाट्सएप ही मैसेज किया करें, कॉल नहीं, जो नंबर दिए होते हैं, और वो भी पर्टिकुलर कोई चीज पूछने के लिए, ठीक है। इसके अलावा सब्सक्राइब जरूर कर लें इस चैनल को, अदरवाइज इस तरह के नोटिफिकेशंस मिस कर देंगे। Thank you students.